हेलो नमस्कार, मैं पंकज जोशी आप सभी का UTKRISHT ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के बीच यानी कि भारत और विश्व का जो करंट अफेयर है उसे लेकर आ रहा हूं। और मेरा प्रयास रहेगा कि जो मंथली करंट अफेयर है यानी कि 2022 का बारह की बारह महीने का मैं अलग अलग वीडियो के माध्यम से आपके बीच दोस्तों लेकर आता रहूँगा। तो यदि आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगता है तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दीजिएगा। और अगर आप लोगों को कुछ लगता है कि इसमें मुझे चेंजिंग करना चाहिए तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। बाकी इसी तरह से आप मुझसे जुड़े रहें, मैं हर महीने की वीडियो आपके बीच इसी तरह से लगातार लाता रहूँगा। तो चलिए शुरुआत की जाए, यानी कि जो मेरा वीडियो है ये जनवरी 2022 का करंट अफेयर के रूप में आपके बीच आ रहा है। और इसमें जो महत्वपूर्ण जितनी भी घटनाएं होगी, जितने भी जो तथ्य होंगे, वो सभी मैं आपके बीच दोस्तों जो परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है उसे लेकर आ रहा हूँ। तो चलिए फिर शुरुआत की जाए आज की इस वीडियो की। और आज की इस वीडियो में जो सबसे इंपॉर्टेंट घटना है वो हमारे पास यानी कि ये रही। इसमें आपको दिख रहा होगा दोस्तों यानी कि वीर बाल दिवस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको स्पेशली याद रखिएगा। और यहाँ पर आपको दिखाई भी दे रहा होगा साथ में, यानी कि 26 दिसंबर को जो है वीर बाल दिवस जो है भारत सरकार ने मनाने की घोषणा की है। और यहाँ पर मैंने चित्रों के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। नॉर्मली आपको यहाँ पर जो दिख रहे होंगे ये हमारे सिखों के जो दसवें गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह जी, ये वही है और ये गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्र हैं। तो आपको याद रखना है कि जो वीर बाल दिवस है ये भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा यानी कि सिखों के जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी, इनके उस पर जो है उपलक्ष्य में जो इनके चार बेटों ने अपनी आहुति दी थी उस पर ये वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की गई है। आइए चलिए थोड़ा सा जान ले इसके बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य मैंने यहाँ पर लिखे हैं। अगर आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे ये वाले, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको याद रखना है कि सिखों के जो दसवें गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह जी की जयंती पर भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वीर बाल दिवस शुरू किया गया है। ये जो दिवस है ये प्रत्येक वर्ष 26 दिसंबर को मनाया जाएगा और गोविंद सिंह के जो चार पुत्र थे जिन्हें मैंने अभी आपको दिखाया उनके श्रद्धांजलि के रूप में से मनाए जाने का निर्णय लिया गया है। और ख़ास बात जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नॉर्मली आपने देखा होगा कि जो बाल दिवस हमारा मनाया जाता था जवाहरलाल नेहरू जी के दिवस पर, तो वो 14 नवंबर को मनाया जाता था, लेकिन अब इसके स्थान पर यह हमेशा यानी कि 26 दिसंबर को ही और वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इस घटना को याद रखिएगा कि वीर बाल दिवस 26 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष मनाया जाएगा और ये 2022 से शुरू किया गया है। नेक्स्ट घटना है आज की, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड यानी कि 2021। ये दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये जो मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड है मदर टेरेसा के उपलक्ष्य में दिया जाता है। और ये जो शख्सियत आपको इस जगह पर दिख रही है इसे पहचान लीजिए, खासतौर से उत्तराखंड के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। ये हमारे अनिल प्रकाश जोशी जी हैं, तो इनको भी ये प्राप्त हुआ है। बाकी किन किन लोगों को यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस जगह पे भी कि डेनमार्क, तो ये डेनमार्क को भी मिला है। लेकिन आइए चलिए इसके बारे में थोड़ी सी मैं आपको जानकारी दे दूँ कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है इस पुरस्कार से संबंधित। देखिए पहली चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है, कि ये जो पुरस्कार है, ये पुरस्कार वार्षिक पुरस्कार है, मतलब ये एक वर्ष में ही दिया जाता है और हर साल सामाजिक न्याय हेतु दिया जाता है। इसकी शुरुआत की अगर हम लोग बात करें तो 2005 में इसको शुरू किया गया था और इस पुरस्कार को किसके द्वारा दिया जाता है तो आपको याद रखना है कि हारमानी जो फाउंडेशन है इसके द्वारा दोस्तों ये पुरस्कार 2005 से हर साल दिया जा रहा है। अगर मैं 2021 के प्राप्तकर्ताओं की बात करूं तो इसमें आपको याद रखना है एक तो अनिल प्रकाश जोशी जी हैं, उत्तराखंड से हैं, दूसरा तुलसी गौड़ा, ये भी उत्तराखंड से हैं, और अगला याद रखना है जो यूरोप में एक देश है डेनमार्क। वैसे ये 10 लोगों को दिया जाता है तो लेकिन इनमें से जो खास इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपके लिए यहाँ पर रखे हैं। तो इनको 2021 का दिया गया, 2022 का भी ये मिल चुका है। तो दिया मिर्जा और अफरोज शाह, इन दोनों को दोस्तों ये पुरस्कार 2022 का भी मिल गया। तो याद रखिएगा मैंने अभी चर्चा यहाँ पर किस पर की, यानी मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 ये साल में दिया जाता है, 2005 से शुरुआत हुई है, हारमोनी फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। बाकी आज की जो इंपॉर्टेंट और घटना है जनवरी माह की, वो हमारे पास यहाँ पर है क्रिप्टो इंडेक्स IC fifteen. मतलब ये क्या है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा आपको इसको मैं समझाता हूँ। ये भी सुर्खियों में रहने वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट विषय है, क्रिप्टो इंडेक्स IC fifteen. इतना याद रखिएगा दोस्तों, यानी कि IC fifteen. अब ये जो क्रिप्टो इंडेक्स IC fifteen है, यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स है। तो पहली चीज़ याद रखनी है कि भारत ने जो हमारी क्रिप्टो करेंसी है उस पर नज़र रखने के लिए देश का ये पहला क्रिप्टो इंडेक्स IC fifteen है जिसे लॉन्च किया गया है। मतलब कुल मिलाकर इस जो जो इंडेक्स है ये क्रिप्टो करेंसी पर नज़र रखने के लिए किया गया है। दूसरी खास बात जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि इसे किसने जारी किया या किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो याद रखिएगा दोस्तों जो क्रिप्टो वायर है इसी के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट है तो याद रखना जो ये क्रिप्टो करेंसी है ये एक प्रकार की दोस्तों हमारी डिजिटल मुद्रा है जिसमें लेन देन संबंधी सभी जानकारी को कूटबद्ध तरीके से विकेंद्रित डेटाबेस में सुरक्षित रखा जाता है। तो इसी के लिए हमने यानी कि IC fifteen जो क्रिप्टो इंडेक्स है ये देश का पहला है, इसे लॉन्च किया है और क्रिप्टो वायर के द्वारा दोस्तों इसे लॉन्च किया गया है। अगली अगर मैं बात करूं यानी कि जनवरी माह की अगली जो महत्वपूर्ण घटना है वो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022। भाई हर बार मनाया जाता है नॉर्मली, तो आपको इसमें से एक चीज़ स्पेशली याद रखनी है कि जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है और जो विश्व विज्ञान दिवस है, इन दोनों में दोस्तों अलग-अलग अंतर है। जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है ये मनाया जाता है 28 फरवरी को और ये हमारे जो आ, सर चंद्रशेखर वेंकटरमन जी है ये इनके उस पर ही मनाया जाता है। लेकिन जो विश्व विज्ञान दिवस है ये 10 नवंबर को मनाया जाता है। तो पहली चीज़ तो ये दोनों की दोनों क्लियर होनी चाहिए, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस और विश्व विज्ञान दिवस। अब दूसरा इंपॉर्टेंट है इसकी थीम पूछी जाती है, यानी जो हमारा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 हुआ था इसकी थीम क्या रही, तो आपको याद रखना है कि सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकत्रित दृष्टिकोण। तो ये दोस्तों उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022। अगर राष्ट्रीय विज्ञान दिवस पूछे 28 फरवरी, विश्व विज्ञान दिवस पूछे 10 फरवरी, और अगर इसकी थीम पूछे तो सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकत्रित दृष्टिकोण। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट घटना है।
अगले जनवरी माह की जो घटना है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट है, तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आपको यहाँ पर ये दिखाई भी दे रहा होगा, थोड़ा सा इसे छोटा कर देता हूँ। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, ये देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि I am F. ये सीधा क्वेश्चन आता है कि किसके द्वारा जारी की जाती है। तो पहली चीज़ याद रखना कि जो जारी करता है वो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष या फिर I M F international monetary fund, इसके द्वारा ये जारी की जाती है। अब यहीं से दूसरा क्वेश्चन पूछता है कि जो ये I am F है इसकी स्थापना कब की गई, तो दोस्तों याद रखिएगा बहुत बार एग्जाम आती है, जुलाई 1945 में की गई। इसका मुख्यालय कई बार पूछता है कि जो हमारा जो I am F है या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, तो इसका वॉशिंगटन डीसी यानी कि यूएसए में मुख्यालय है। और ख़ास बात सदस्य देश अवश्य पूछता है, तो वर्तमान में इसमें 190 देश हैं और इसके जो अध्यक्ष थे वो क्रिस्टालिना जॉर्जीवा है। और जो एक सौ नौवां देश इसमें जुड़ा है यानी कि वन नाइन्टीवा, वो अंडोरा है यूरोप का दोस्तों इसमें जुड़ा हुआ। मतलब ये सब अलग-अलग तरीके से तोड़कर पूछे जाते हैं। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट उम्मीद करता हूँ याद हो गया है कि इसे जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड या फिर I am F के द्वारा जारी किया जाता है। बाकी आगे बढ़ता हूँ अगले उसकी ओर। अगला हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट है यानी कि विश्व अनाथ दिवस, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसमें दोस्तों मैं अपनी तरफ से आपको इंपॉर्टेंट लगा रहा हूँ, यानी कि विश्व अनाथ दिवस जो है 2022 में इसे शुरू किया गया है और ये 6 जनवरी को मनाया जाता है। तो याद रखना ये डायरेक्ट क्वेश्चन क्या आ सकता है कि जो विश्व युद्ध अनाथ दिवस है वो कब मनाया जाता है, तो ये 6 जनवरी को हर बार मनाया जाता है। नॉर्मली दोस्तों जो युद्ध में अनाथ हो जाते बालक तो उनके याद में ही इस दिवस को मनाया जाता है। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, बस इतनी इसमें जान याद रखनी है। अगला देखिए नेक्स्ट है राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022। डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 ये कहाँ पर मनाया गया है, तो सीधा टिक जाना चाहिए यानी कि पुदुचेरी, तो पांडिचेरी में मनाया गया। यहाँ पर भी देखिए नेशनल यूथ जो फेस्टिवल है ये 12-13 जनवरी 2022 को हुआ था और हमारा जो पांडिचेरी है यहाँ पर इसे मनाया गया था। तो ये भी डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन है और सीधे सीधे आ जाते हैं, इसलिए इन्हें याद रखना कि कहाँ पर मनाया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है यानी कि सिंधु ताई सपकाल से ये क्वेश्चन बनता है। अब पहली चीज़ तो एक चीज़ याद रख लो, इनका ये चित्र देख लीजिए ये वाला यहाँ पर, तो ये ढंग से याद रखिए, यही हमारी वो सिंधुताई सपकाल जी हैं और इनको जो है अनाथों की माँ के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों। तो आइए चलिए थोड़ा इनके बारे में जान ले। पहली चीज़ तो याद रखना है कि ये महाराष्ट्र की थी, मतलब ये इसलिए इंपॉर्टेंट बन गया, इनका हाल ही में दोस्तों देहांत हो गया, इसलिए इनको मैंने लाया कि सिंधुताई सपकाल आपको याद हो जाए। ये महाराष्ट्र की थी और सामाजिक कार्यकर्ता थी। और ख़ास बात है जनवरी यानी कि 4 जनवरी 2022 को इनका देहांत हो गया। इन्हें अनाथों की माँ कहा जाता है, तो पहली चीज़ याद रखना है अनाथों की माँ। और 2021 में इन्हें सामाजिक कार्य श्रेणी में पद्मश्री से भी भारत सरकार के द्वारा दोस्तों सम्मानित किया जा चुका है। तो क्या याद रखेंगे, यानी कि सिंधु ताई सपकाल, ध्यान से सुनिए कान खोल, कान खोल के मेरी, कि सिंधु ताई सपकाल ये महाराष्ट्र की थी, हाल ही में इनका देहांत हुआ है, सामाजिक कार्यकर्ता है और अनाथों की माँ इनको कहा जाता है।
बाकी बढ़ता हूँ आगे दोस्तों अगली घटना के लिए। अगली जो घटना है वो है कृत्रिम सूरज। बहुत ही सुर्खियों में रहा, नॉर्मली सब लोगों को पता होगा। आपने भी देखा होगा दोस्तों कि जो है चाइना ने जो है कृत्रिम सूरज, वैसे तो बहुत सारे देशों ने बना दिया, लेकिन चाइना ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है कृत्रिम सूरज का। चीन ने क्या किया, इन्होंने जो है सत्रह मिनट तक सात करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर ये विश्व रिकॉर्ड तोड़ा है। मतलब इन्होंने जो है कृत्रिम मानव निर्मित सूरज बनाया है और सत्रह मिनट में सात करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर ये पूरा विश्व में इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा। तो याद रखिएगा, अगर कभी क्वेश्चन बन जाए तो चाइना है, बस चाइना पे टिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है यानी कि झांग मिंग से। तो ये जो शक्ल आपको यहाँ पर दिख रही है यही झांग है, यही मिंग है दोस्तों, है ना, <laughs> नॉर्मल दिख रहा होगा। तो जो झांग मिंग है ये क्यों इंपॉर्टेंट है इस समय, आखिर में क्यों ये सुर्खियों में? तो पहली चीज़ आपको याद रखनी है, जो शंघाई सहयोग संगठन है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। इसके ये अभी महासचिव बने हैं। तो याद रखना जो झांग मिंग है, दिमाग में समझ डाल दीजिए, झांग मिंग ये शंघाई सहयोग संगठन के महासचिव बने हैं। और जो शंघाई सहयोग संगठन है इसको भी डायरेक्ट पूछ लेता है कि ये कब का है, तो ये 2001 में दोस्तों स्थापित किया गया है। बाकी इसका जो मुख्यालय है वो बीजिंग यानी चीन में है और आठ देश इसमें कुल है और इनमें से दोस्तों हमारा जो भारत है वो भी इसका शंघाई सहयोग संगठन का हिस्सा है। तो इतनी चीज़ें आपको यानी कि झांग मिंग नॉर्मली दिख रहा होगा, देखो फोटो जरूर देखो ताकि याद हो जाए कि सर ने कभी कहा था कि झांग मिंग है, तो बस आपको इतनी चीज़ें इसमें याद रखनी है। बाकी अगला बढ़ता हूँ आगे। अगला देखिए स्टूडेंट स्टार्टअप और इनोवेशन पॉलिसी 2.0, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें आपसे नॉर्मली क्या पूछ सकता है, देखिए पहली चीज़ पूछेगा कि जो स्टूडेंट स्टार्टअप और इनोवेशन पॉलिसी 2.0 है ये किस सरकार के द्वारा जारी की गई है, तो सीधा सीधा आपका जो टिक जाना चाहिए यानी कि गुजरात सरकार के द्वारा इसे जारी किया गया है। तो याद रखिएगा, याद क्या रखना है कि स्टूडेंट स्टार्टअप और इनोवेशन पॉलिसी 2.0 ये किसके द्वारा जारी की गई है, तो ये गुजरात सरकार के द्वारा दोस्तों जारी की गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला बना हुआ है, यानी कि गुजरात सरकार के द्वारा इसे जारी की गया है। अगली जो जनवरी माह की महत्वपूर्ण घटना है उसे मैं आपको बता दूं। अगली घटना है सी ड्रैगन 2022, ये वाली, इसे सीधा दिमाग पर रख लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना है जनवरी की, यानी कि सी ड्रैगन 2022। इसमें देखिए क्या क्या चीज़ें। पहली चीज़ तो ये है क्या सी ड्रैगन, तो आपको एक चीज़ याद रखना, यह बहुराष्ट्रीय वार्षिक अभ्यास है, मतलब ये जो है बहुत सारे देशों को मिलकर किया जाने वाला एक वार्षिक अभ्यास है। और दूसरी खास बात है यह, तो इसमें जो हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, पहली चीज़ आपको याद रखनी है यानी कि जो सी ड्रैगन है यह बहुराष्ट्रीय वार्षिक अभ्यास है। दूसरा खास बात है कितने देशों के बीच हुआ है, तो याद रखना दोस्तों छह देशों के बीच ये हुआ है, जिनमें से यूएसए है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, और ख़ास बात रखनी है कि भारत भी इसका हिस्सा है, जापान और दक्षिण कोरिया के बीच हो रहा है।
और दूसरी बात है जो 2022 में ये हुआ अभी, जिसको जो मैंने आपसे पूछा है सी ड्रैगन, इसका जो है पश्चिमी जो प्रशांत महासागर है वहाँ पर ये दोस्तों किया गया। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है, यानी कि सी ड्रैगन सीधा सीधा पूछ लेगा क्या है, तो एक चीज़ तो याद रखनी है, ये एक अभ्यास है और ये बहुराष्ट्र यानी कि छह देशों के बीच होने वाला है। या ऐसे भी बन सकता है कि क्या भारत इसका हिस्सा है, भारत इसमें शामिल है, तो बिल्कुल भारत भी इसमें शामिल था। अगला देखिए, हमारे एक शख्स है यानी कि जे एस चौधरी जी, ये भी अभी सुर्खियों में रहे इसलिए आपके बीच इनको लेकर आया हूँ। जे एस चौधरी देख लीजिए, हाथ में इन्होंने पकड़ा, अगर नॉर्मल दिख रहा होगा ये इनके पास जो है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का कुछ आपको हाथ में दिख रहा होगा। बाकी शक्ल याद रखो, जे एस चौधरी बढ़िया से दिख रहे होंगे आपको, है ना। शक्ल याद हो जाए ना तो बढ़िया क्वेश्चन हो जाते हैं जे एस चौधरी। देखो ये क्यों इंपॉर्टेंट है तो याद रखना, इन्होंने अंक ज्योतिष में, मतलब पहली बार ऐसा हुआ है कि अंक ज्योतिष में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। और दूसरी खास बात क्या याद रखनी कि जो 2022 का जो सबसे पहला भारत की तरफ से किसी को गिनीज वर्ल्ड का जो रिकॉर्ड बनाया था वो भी इन्हीं के द्वारा बनाया गया था। तो याद रखना, अंक ज्योतिष में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले जो शख्स है वो जे सी चौधरी जी है। बाकी आगे बढ़ता हूँ अगली महत्वपूर्ण घटना के बारे में, और अगली महत्वपूर्ण घटना आपको यहाँ पर दिख रही है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो आपको इसमें देखना है कि ये क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर इसका मुख्यालय है, कब इसे स्थापित किया गया है, है ना। तो अगर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की बात करें या इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात करें तो इसमें दोस्तों पहली चीज़ याद रखनी इसकी स्थापना से, तो 30 नवंबर 2015 को इसको स्थापित किया गया था, यानी कि तब जो है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी थे। और इसका जो मुख्यालय है वो गुरुग्राम यानी हरियाणा में है। बाकी इसके जो महानिदेशक है वो अजय माथुर है। और इसमें सदस्यों की बात करूं तो इसमें 102 सदस्य हैं। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों हुआ है? इंपॉर्टेंट इसलिए हो रखा है कि 2022 में इसमें 102वां जो सदस्य जुड़ा वो एंटीगुआ और जो बारबूडा है वो जोड़े गए, और जो 101वां इसमें सदस्य था वो दोस्तों यूएसए था। तो इतनी चीज़ें याद रखनी है यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के बारे में। बाकी बढ़ता हूँ अगली महत्वपूर्ण घटना के बारे में। अगली इंपॉर्टेंट घटना है यानी कि एक शख्स है प्रताप सिंह राणे जी। ये शख्स आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, बिल्कुल गंजे से है, टकला से, टकले से है और चश्मा पहना हुआ। तो ये जो शख्स आपको दिख रहे हैं यहाँ पर, इनका नाम है प्रताप सिंह राणे, और ये सुर्खियों में इसलिए ये गोवा राज्यों ने इनको आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया। मतलब ये बहुत बड़ी बात है कि आजीवन हमेशा के लिए इनको कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त हुआ है। तो वो हमारे कौन शख्स होंगे? प्रताप सिंह राणे जी, आपको याद रखना है। अगला जो हमारे पास शख्स है, अगला शख्स आपको स्पेशली याद रखना है, और वो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये वाला, ये हमारे शख्स है हैथम अल घिस। तो याद रखिए मेरे साथ एक बार दोहराइए, अपने मन में भी बोलिए जैसे मैं बोल रहा हूँ, हैथम अल घिस, सभी लोग बोलिए।
तो हैथम अल गिस क्यों इंपॉर्टेंट है? तो पहली चीज़ याद रखना है कि इन्हें ओपेक, आपने देखा होगा जो ओपेक है, यानी कि जो पेट्रोलियम निर्यातक हमारे देश है, तो ओपेक के इनको क्या बनाया गया, महासचिव बनाया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि ओपेक के महासचिव अभी कौन बने हैं, तो ये शख्स आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, यानी कि हैथम अल गिस को बनाया गया है। आगे बढ़ता हूँ अगली घटना पर, और अगली घटना है, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, रॉक ओपन रॉक संग्रहालय। ये आपको यहाँ पर दिख रहा होगा देश में पहले ओपन रॉक एयर संग्रहालय, जो पत्थर दिख रहा हो ना इस टाइप का ये संग्रहालय, रॉक म्यूजियम, तो इसका जो है भारत में पहली बार शुभारंभ हुआ है। ओपन रॉक संग्रहालय क्या पूछेगा, एक तो पहली बार बना है, तो दूसरा कहाँ पर बना है, तो यह भारत का पहला ओपन रॉक संग्रहालय और जो नींव है वो हैदराबाद है। मतलब याद क्या रखना है आपको, यानी आपको हैदराबाद इसमें याद रखना है। तो ये दोस्तों इंपॉर्टेंट था। बाकी बढ़ता हूँ आगे अगली महत्वपूर्ण घटना के बारे में। अगले जनवरी माह की जो इंपॉर्टेंट घटना है वो मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन। ये आपको यहाँ पर वैन दिख रही होगी, ये वाली बढ़िया सी गाड़ी है और इसमें लिखा भी है मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन, यानी कि देश में श्वेत क्रांति के साथ स्वीट क्रांति भी, स्वीट क्रांति की भी ज़रूरत है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि देश में श्वेत क्रांति तो आपने देखी थी जो वर्गीज कुरियन की दूध के लिए थी, अब स्वीट क्रांति की उन्होंने जो है क्रांति रखी है। दिख रहा होगा ये जो बिंदु दिख रही है शहद है, ये इधर ही चिपका हुआ, तो यानी कि मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन। तो देश की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग जो वैन है वो खादी और ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा लॉन्च की गई। पहला तो यही याद रखना कि किसके द्वारा लॉन्च की गई। यहाँ दिख रहा है ये वाला, ये बीच में ये खादी दिख रहा है, खादी इंडिया। तो पहला तो यही इंपॉर्टेंट है कि खादी और ग्राम उद्योग आयोग के द्वारा लॉन्च की गई है और इसका उद्देश्य है मधुमक्खी पालकों को प्रशिक्षण देना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारी जो इंपॉर्टेंट घटना थी, नेक्स्ट थी यानी कि ई गवर्नेंस का जो चौबीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन है वो कहाँ पर 2021 का आयोजित किया गया। तो इस जगह दिख रहा होगा आपको ये वाला दो सॉरी दो हज़ार ये बाईस का है, यहाँ पर लिखा हो 2022 का। तो 2022 का ये दोस्तों आपको हैदराबाद में स्पेशली याद रखना है, यानी कि चौबीसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन ये हमारा हैदराबाद में आयोजित किया गया है। तो सात आठ जनवरी को ये आयोजित हुआ है। बाकी आगे बढ़ता हूँ अगले उस पर। अगला था राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रीय जल पुरस्कार जो 2020 है ये किन किन को प्राप्त हुआ है। तो इस पर दोस्तों जो शीर्ष पर रहा वो उत्तर प्रदेश रहा, दूसरे स्थान पर इसमें राजस्थान और तीसरे पर इसमें तमिलनाडु रहा। बाकी यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा ये वाला, ये हमारा उत्तर प्रदेश है, ये राजस्थान है और ये तृतीय तमिलनाडु यहाँ पर भी लिखा गया है। अगला है शेफाली वर्मा, ये भी बड़ी सुर्खियों में है शेफाली वर्मा जी। तो याद रखना, पहला तो याद रखो कि शेफाली वर्मा है कौन। तो पहली चीज़ आपको यहाँ पर दिख रहा होगा शेफाली वर्मा कौन है, तो ये आपको बिल्कुल क्रिकेटर की मुद्रा में दिख रही है। तो जी हाँ, बिल्कुल सही है, शेफाली वर्मा भारतीय क्रिकेटर हैं और इन्हें जो है बैंक ऑफ बड़ौदा का ब्रांड एंडोसर्स बनाया गया है। तो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है बैंक ऑफ बड़ौदा में। और बैंक ऑफ बड़ौदा में ही दोस्तों जो पीबू सिंध, पी, जो पीवी सिंधु जी भी हैं वो भी इसकी ब्रांड एम्बेसडर है। और ख़ास बात आपको एक और चीज़ याद रखनी शेफाली वर्मा की, ये पूरे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली सबसे कम उम्र की खिलाड़ी है। मतलब इन्होंने सचिन का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया था। तो शेफाली वर्मा इसलिए भी इंपॉर्टेंट है।
अगला देखिए आयशा मलिक है। आयशा मलिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आयशा मलिक कौन है, क्यों सुर्खियों में है, तो देख लीजिए, एक खूबसूरत सा चेहरा देख लीजिए पाकिस्तान के। भाई पाकिस्तान में बहुत सारी खूबसूरत जो है, जो महिलाएं हैं वो खूबसूरत ही रहती है। तो आयशा मलिक शक्ल देख लीजिए, दिमाग पर छप जाएगी, लड़कों को तो याद हो जाएगी हमेशा के लिए भाई। तो आयशा मलिक कौन है, क्यों सुर्खियों में है, तो याद रखना ये जो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट है उसमें जज बनने वाली दोस्तों पहली महिला, मतलब आज तक पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में महिला जज नहीं थी। तो आयशा ए मलिक यानी कि first justice of Pakistan supreme court, तो ये इतना याद आपको रखना है। अगला आ गया जी मिलन यानी कि 2022। आप देखो 2022 तो समाप्त हो रहा है, लेकिन आपको याद रखना है कि मिलन हमारा 2023 में होना है। तो 2022 में जो मिलन था ये एक प्रकार के एक्सरसाइज है, तो आपको याद रखना है ये भी बहुराष्ट्रीय सैन नौसैनिक अभ्यास है दोस्तों। यहाँ देखिए पंडु नौ नौ नौसैनिक पनडुब्बियाँ दिख रही है। तो मिलन 2022 यानी कि बहुराष्ट्रीय मतलब बहुत सारे देशों को मिलकर किया जाने वाला नौसैनिक अभ्यास है, और इसका जो आयोजन था 2022 का वो विशाखापत्तनम यानी आंध्र प्रदेश में किया गया, इसलिए ये मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाता है। इसमें कुल 46 देश हैं और इसका जो विषय था वो था सौहार्द, सामंजस्य और सहयोग। अध्यक्षता इसकी 2022 की भारत के द्वारा की गई। तो मिलन 2022 याद रखिएगा। एक पुस्तक लॉन्च हुई है गांधी के हत्यारे यानी कि the making of Nathuram Godse and his idea of India, ये आपको दिख रही होगी। ये जो पुस्तक है दोस्तों, ये आ, जो लेखक है आपको इसका स्पेशली राइटर याद रखना है, तो धीरेन्द्र झा जी को आपको याद रखना है। ये धीरेन्द्र झा यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे राइटर। अगला देखिए, देश की पहली वाटर टैक्सी, यानी कि क्वेश्चन सीधा बन सकता है कि देश की जो पहली वाटर टैक्सी है उसकी जो शुरुआत है वो कहाँ पर की गई, मतलब किसके द्वारा शुरुआत की गई। ये देखो, ये बिल्कुल पानी में चलने वाली जो टैक्सी है। तो देश की पहली वाटर टैक्सी की जो शुरुआत है वो मुंबई से हुई है, यानी कि मुंबई में 17 फरवरी से वाटर टैक्सी की शुरुआत हो चुकी है दोस्तों। अगला देखो, अगला है डेल्टा क्रॉन। डेल्टा क्रॉन भाई इस समय फिर से जो है कोरोना वायरस ने या कोरोना ने हाहाकार मचा दिया है दोस्तों। तो डेल्टा जो क्रॉन है इसको भी याद रखना, ये भी एक कोरोना का ही वायरस है। आप याद रखना ये कोरोना वायरस का नया वेरिएंट है। ये देख लो, ये भयानक डेंजर आ गया। इससे पहले जो आपने देखा होगा, आपने देखा था एक ओमिक्रेन वेरिएंट, ये बहुत सुर्खियों में रहा ओमिक्रेन, लेकिन ओमिक्रेन के बाद जो नया आया है वो आ रखा है यानी कि डेल्टा क्रोन। अब आपसे पूछेगा ये किस देश में सबसे पहले पाया गया, तो ये साइप्रस जो देश है यहाँ पर ये दोस्तों सबसे पहले पाया गया। तो डेल्टा क्रॉन स्पेशली याद रखना, ये एक वायरस है और नया इसमें आया हुआ है। अगला देखिए सेवेंटी नाइनवा गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022, यानी कि सेवेंटी नाइनवा जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड है यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है। तो 2022 का ये किसे मिला है, तो पहली चीज़ याद रखना जो विल स्मिथ है इनको बेस्ट एक्टर इन ड्रामा से सम्मानित किया गया है। ये देखो, बहुत उन्होंने अगर हॉलीवुड मूवी देखते होंगे तो इनको आपने देखा होगा। और जो ग्लोबल जो ये अवार्ड है ये आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये अवार्ड आपका ये वाला है, ये वाला, तो ये अवार्ड है ना। तो याद रखना, इसकी शक्ल भी याद रखना और इनकी भी शक्ल याद रखना। बाकी फिलहाल मैं चलता हूँ आगे अगले क्वेश्चन, अगले उसकी ओर, घटना की ओर। अगली घटना है हमारी तिहत्तरवां शतरंज जो ग्रैंड आ, मास्टर का खिताब है वो दोस्तों किसके द्वारा जीता गया? तो यहाँ पर थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेवेंटी थ्रीवा जो ग्रैंड स्लैम था, मैंने यहाँ पर सारे लिख दिए। देखो सेवेंटी थ्रीवा मिला भारत के सुब्रमण्यम ने, ये जो आपको यहाँ पर दिख रहे हैं ये सुब्रमण्यम जी हैं। और जो सेवेंटी फोर वाला है वो राहुल श्रीवास्तव, ये ये उनकी फ़ोटो मैं यहाँ पर ला नहीं पाया। जो पिचहत्तरवा था वो वी प्रणव ने जीता और 2022 में, तो वी प्रणव आपको ये वाले दिखाई दे रहे हैं। तो इनके भी तीनों के नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट बन जाएगा क्वेश्चन। आगे देखिए अगला है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी कौन करेगा? मेरी तरफ से इंपॉर्टेंट लगा दीजिए, इसमें मध्य प्रदेश करेगा, सीधा सीधा याद रखना, यानी कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी। अगला है मैनपुर सैनिक स्कूल। ये जो मैनपुर सैनिक स्कूल है ये खासतौर से उत्तराखंड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कारण ये है कि देखो जो ये मैनपुर सैनिक स्कूल है ये दोस्तों आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये एक तरह से उत्तर प्रदेश में है, यानी कि यूपी में है। पर इस स्कूल का नाम, यानी कि जो हमारे सीडीएस थे पहले, ये आपको फोटो दिख रही होगी जनरल बिपिन रावत जी, इनके नाम पर इसे रखने की घोषणा की गई है। तो इसलिए मैनपुर सैनिक स्कूल इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला शख्स आपको यानी कि ओहो यंगसू, मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है दोस्तों, ये दक्षिण कोरियाई अभिनेता है। अगर आपने इनकी मूवी देखी होगी यहाँ पर दिख रहा होगा। और इनको 2022 का जो गोल्डन ग्लोब पुरस्कार है उसे जीता है और उसको जीतने वाले ये पहले दक्षिणी कोरियाई अभिनेता है, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। ये शक्ल इनकी देख लीजिए। अभी तक भी मैंने आपको एक एक्टर दिखाया था जिनको बेस्ट ड्रामा का मिला था, एक्टर का ड्रामा का। अगला है इस जनवरी माह की जो चर्चित जो घटना है वो है राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस। तो ये भी हमारा दोस्तों जनवरी माह में मनाया जाता है और ये हमारा हमेशा 11 जनवरी को मनाया जाता है। तो सीधा सीधा याद रखिएगा, यानी कि राष्ट्रीय मानव तस्करी जो जागरूकता दिवस है वो 11 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट है झूलन गोस्वामी। झूलन गोस्वामी भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी बड़ी सुर्खियों में रही। यहाँ पर देख लीजिए, सीधा सीधा आपको दिख रही होगी, यानी कि ड्रेस में है और क्रिकेटर लग रही होगी आपको, तो ऑलराउंडर थी। ये भारतीय क्रिकेटर है और इन्हें महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए लीजेंड्स लीग क्रिकेट ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया। तो ये दोस्तों झूलन गोस्वामी से आपको याद रखना है। नेक्स्ट ये एक बुक है और Ratan and Tata the the authorised biography, most important Ratan Tata ji यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। और इस पुस्तक को जो लिखा है वो डॉक्टर थॉमस मैथ्यू जी के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पर आप देखो डॉक्टर थॉमस मैथ्यू जी, तो ये 2022 में आई है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना खासतौर से इस किताब को दोस्तों रतन टाटा वाली, इनका जो राइटर है उसे आप याद रखिएगा। अगला हमारे पास है भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021। तो ये पुरस्कार भी दोस्तों मिल गया है, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार। और यहाँ पर ये क्यूट सी आपको एक छोटी सी बालिका दिख रही है और इनके हाथ में आपको ये पुरस्कार भी दिख रहा होगा, ये ऊपर अंबेडकर जी की मूर्ति है। और ये जो है बहुतों ने आपने मूवी में भी देखी होगी, ये मिला है दोस्तों हर्षाली मल्होत्रा जी को। और हर्षाली मल्होत्रा वही है जो बजरंगी भाईजान अगर मूवी देखी होगी उसमें एक छोटी सी बच्ची थी मुन्नी, उसका इन्होंने किरदार निभाया था। तो इनको मिला है भारत रत्न अंबेडकर पुरस्कार 2021 वाला। ग्लोबल रिस्क भाई, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2022, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसमें पहली चीज़ की जारीकर्ता कौन है, तो जारीकर्ता यानी कि विश्व आर्थिक मंच, ये इसे जारी करता है। दूसरा स्थापना यानी कि जनवरी दो हज़ार, सॉरी, उन्नीस सौ इकहत्तर को हुई और इसका जो मुख्यालय है वो कोलगनी यानी कि स्विट्जरलैंड में। तो ग्लोबल रिस्क इतना तो याद रखना, कौन इसको जारी करता है रिस्क रिपोर्ट, तो इसको विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है। मिशन अमानत बड़ा इंपॉर्टेंट है और यहाँ दिख रहा होगा रेलवे के द्वारा शुरू किया गया, ट्रेन भी दिख रही होगी मिश, मिशन अमानत के लिए। ये भारतीय रेलवे के द्वारा रेल यात्रियों का जो भाई हमारा सामान वगैरह खो जाता है तो उस सामान को ट्रैक करने के लिए स्पेशली भारत रेलवे ने मिशन अमानत को लॉन्च किया है। तो दिमाग पर बैठा दीजिए मिशन अमानत, यानी कि जो रेलवे में ट्रैक में जो कोई सामान वगैरह खो जाता है यात्रियों का तो उसको ट्रैक करने के लिए इसे लॉन्च किया गया है। अगला देखिए एस सोमनाथ जी। एस सोमनाथ जी यहाँ पर देख लीजिए, पहले शक्ल जरूर देखना चाहिए एकदम से, बिल्कुल कोट पैंट में, और यहाँ टिक दिख रहा होगा इसरो का भाई। तो एस सोमनाथ बहुत इंपॉर्टेंट शख्स है, ये भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के नए अध्यक्ष है भाई इस समय बने। इसरो का मुख्यालय कई बार आ जाता है, बेंगलोर कर्नाटक में है और इसरो की स्थापना आ जाती है 15 अगस्त 1969 में। बाकी संस्थापक दोस्तों विक्रम साराभाई। तो याद रखना एस सोमनाथ जी है ना, इसरो के हमारे क्या बने हैं। तो ये दोस्तों इस समय यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जो जनवरी माह के करंट अफेयर से संबंधित घटनाएं थी मैंने आप लोगों के बीच में लाई। आप लोगों को यदि अच्छा लगा मेरा प्रयास तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ और भी बेहतर लग रहा है तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। बाकी इंतज़ार कीजिए फरवरी माह के करंट अफेयर का, जल्द आपके बीच आने वाली है मेरी फरवरी माह की इंपॉर्टेंट घटनाओं से संबंधित जुड़ी हुई करंट अफेयर की घटनाएं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, बाकी आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।